नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपके स्वागत है। आज मैं बात करने वाला हूं sbi बैंक के एटीएम कार्ड के पिन कैसे जनरेट करना है। जैसे कि आप यहां पर देख सकते हो, जो भी पुराने प्रोसेस था यहां पर तो चेंज हो चुका है। यहां पर न्यू प्रोसेस के थ्रू मैंने यहां पर आपको डिटेल्स में बताने वाला हूं। जैसे कि आपको यहां पर दिखाई दे रहा है, मैंने यहां पर sbi बैंक में बैंक अकाउंट ओपन किया था, मेरे पास यहाँ पर न्यू एटीएम कार्ड आ चुका है। तो अगर आपने भी बैंक अकाउंट ओपन कर लिया और अगर आपके पास इसी तरीके से न्यू एटीएम कार्ड आ चुका है, इस एटीएम कार्ड को कैसे activate करना है मैंने यहाँ पर आपको लेटेस्ट प्रोसेस के थ्रू डिटेल्स में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप लोग कंप्लीट देखते हैं तो अभी आपको यहाँ पर डिटेल्स में पता चलेगा sbi बैंक के एटीएम कार्ड के पिन कैसे जनरेट किया जाता है। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं।
इसके लिए सबसे पहले sbi बैंक के साइड में आ जाना है। अगर आप डायरेक्ट इस वाले पेज पर आने चाहते हो, इस वाले वीडियो के नीचे मैंने इसका लिंक दे रखा हूँ, क्लिक करके आप डायरेक्ट इस वाले पेज पर आ सकते हो। मोबाइल से भी कर सकते हो, प्रोसेस यहाँ पर सेम है। नेक्स्ट आपने नेट बैंकिंग के जो भी यूजर आईडी है वो आपको यहाँ पर फिलअप करना है। नेट बैंकिंग के जो भी आपने पासवर्ड क्रिएट किया था वो आपको यहाँ पर फिलअप करना है और ये जो कैप्चर दिखाई दे रहे वाले कैप्चर को यहाँ पर फिलअप कर देना है। अगर आपने अभी तक नेट बैंकिंग को activate नहीं किया, उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा हूँ, वीडियो के लिंक आपको इस वाले वीडियो के नीचे मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, सारे डिटेल्स फिलअप करने के बाद लॉगिन के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर अपने रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, तो आपको यहाँ पर ओटीपी फिलअप करना है और सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। तो आपके जो भी नेट बैंकिंग है यहाँ पर इसी तरीके से लॉगिन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएगा। एटीएम कार्ड को activate करने के लिए, एटीएम पिन जनरेट करने के लिए आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा ई सर्विसेज, इसी के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद डेबिट कार्ड सर्विसेज के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आपके पास ऑनलाइन वर्चुअल debit card आया हुआ है तो आपको क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। अगर आपके पास फिजिकल debit card आया हुआ है तो आपको क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। दोनों ऑप्शन अपने हिसाब से आपको यहाँ पर चूज कर लेना है। अगर आपके पास फिजिकल debit card आया हुआ है तो आपको इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आपके पास first time new debit card आया हुआ है तो आपको पहले यहाँ पर activate करने पड़ेगा। activate करने के लिए न्यू एटीएम कार्ड एक्टिवेशन दिखाई दे रहा है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर अपने बैंक अकाउंट नंबर दिखाई देगा, इसी के ऊपर आपको एक बार क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपके जो भी एटीएम कार्ड नंबर है वो आपको यहाँ पर फिलअप करना है। सेम एटीएम कार्ड नंबर दोबारा आपको यहाँ पर फिलअप करना है। उसके बाद activate के ऊपर क्लिक कर देना है। activate के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको कन्फर्म के ऊपर क्लिक करना है। इतने काम करने के बाद अपने बैंक अकाउंट के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उसी मोबाइल नंबर पे आपके पास एक ओटीपी आएगा, आपको यहाँ पर ओटीपी फिलअप करना है और कन्फर्म के ऊपर क्लिक कर देना है। इतने ही काम करने के बाद आपके जो भी एटीएम कार्ड है इसी तरीके से activate होते हुए दिखाई देगा, जैसे कि यहाँ पर सक्सेसफुल दिखाई दे रहा है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई देगा रिटर्न, इसी के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ई सर्विसेज दिखाई दे रहा है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद डेबिट कार्ड सर्विसेज के ऊपर क्लिक करना है।
अब यहाँ पर फिर से दो ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आपके पास वर्चुअल डेबिट कार्ड आया हुआ है तो आपको क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। अगर आपके पास फिजिकल डेबिट कार्ड आया हुआ है तो आपको क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर फर्स्ट टाइम एटीएम कार्ड को activate करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना होता है। लेकिन हमारे यहाँ पर activate हो चुके हैं। अब हमें यहाँ पर पिन जनरेट करना है। इसके लिए यहाँ पर एटीएम पिन जनरेशन के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल जाएगा। अगर अपने प्रोफाइल पासवर्ड याद है तो आपको क्या करना है, इस वाले चेक बॉक्स के ऊपर क्लिक करना है। अगर आप चाहते हो ओटीपी के थ्रू एटीएम पिन जनरेट करना है तो आपको क्या करना है, इसी वाले चेक बॉक्स के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर अपने बैंक अकाउंट के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उसी मोबाइल नंबर पे फिर से एक ओटीपी आएगा, आपको यहाँ पर ओटीपी फिलअप करना है और सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपके जो भी बैंक अकाउंट नंबर है वो यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। उसके बाद कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको चेक बॉक्स दिखाई देगा, चेक बॉक्स के ऊपर क्लिक करना है और अपने डेबिट कार्ड के लास्ट और फर्स्ट डिजिट आपको यहाँ पर एक बार चेक करना है। उसके बाद सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर जो भी एटीएम पिन रखने चाहते हो फोर डिजिट का वो आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। पहले यहाँ पर इसी तरीके से ऑप्शन नहीं था, अब यहाँ पर चेंज हो चुका है। तो यहाँ पर न्यू ऑप्शन के थ्रू आपको यहाँ पर एटीएम पिन इसी तरीके से जनरेट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर कॉन्फर्म your pin दिखाई दे रहा है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपने जो भी फोर डिजिट का पिन फिलअप किया है सेम फोर डिजिट का पिन दोबारा आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। अब एटीएम पिन फिलअप करने के बाद सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। सबमिट के ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो हमारे जो भी एटीएम कार्ड के पिन है यहाँ पर जनरेट हो चुका है। पहले प्रोसेस अलग था, अब यहाँ पर देख सकते हो एक ही बार में हमारे यहाँ पर एटीएम पिन जनरेट हो चुका है। तो अगर आप भी चाहते हो sbi बैंक के एटीएम कार्ड के पिन फर्स्ट टाइम जनरेट करना है तो इसी तरीके से आपको यहाँ पर जनरेट कर लेना है। दोस्तों ये था छोटा जानकारी, जानकारी को अगर आपको अच्छा लगा लाइक Share Comment करना ना भूले।